ऐसे कोई भी एक फैक्टर में कोई गेम अगर वायलेट करता है उस गेम को देश में बैन किया जाएगा। इसमें दो राय नहीं है, हम इस इशू को देख रहे हैं आज।
तो जैसा कि आपने इंट्रो में देखा, इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो कुछ रूल्स लेके आई है गेमिंग को लेके, जिन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा गेमिंग कंपनी को, एंड अगर वो फॉलो नहीं करती है तो उस गेम को बैन कर दिया जाएगा। एंड जैसा कि आप सभी को पता है, BGMI जो है वो पहले ही दो बार बैन हो चुकी है, अब इसको तीसरा मौका मिला है एंड तीसरे मौके के अंदर भी नब्बे दिन मिले हैं। तो काफी सारे बंदे इन रूल्स को देख के डर गए हैं। अब रूल्स क्या है, सबसे पहले मैं आपको रूल्स दिखा देता हूं। अब राजीव चंद्रशेखर सर के बारे में आपको पता होगा, मैंने दो महीने पहले भी इनके बारे में आपको बताया था। BGMI जब अनबैन हुई थी तो इन्होंने ही बताया था कि BGMI को तीन महीने के लिए अनबैन किया जा रहा है। मैंने न्यूज भी डाली थी, मैं आपको वो वाली वीडियो दिखाता हूं। तो अब ये रही वीडियो, एंड उस वीडियो में मैंने क्या बोला था आप ध्यान से सुनना। मैंने सब कुछ आपको एक महीने पहले ही बता दिया था कि क्या-क्या चीजों को हमें फॉलो करना पड़ेगा गेम के अंदर। जरूरी नहीं है BGMI वाले सब कुछ करेंगे, हमें भी इसमें अपना योगदान देना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं BGMI बैन ना हो। तो सबसे पहले इस वाली क्लिप को सुनो ध्यान से। इस वीडियो को दोबारा से देखना चाहते हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाके आप इस वीडियो को दोबारा से देख सकते हो। मैंने एक महीने पहले ही इन सब रूल्स के बारे में बता दिया था, एक बार सुनो इस वीडियो को। और बाकी आप सबके सामने रिजल्ट है, गेम आई या नहीं आई। एंड एक चीज और बता दूं, कल मिस्टर राजीव चंद्रशेखर सर ने एक ट्वीट किया था कल, एंड आप डेट भी देख सकते हो उन्नीस मई। राजीव सर हमारे इंडिया के union minister of state for entrepreneurship of India हैं। राजीव सर ने ट्वीट किया था कि तीन महीने के लिए अप्रूवल मिला है BGMI को, एंड तीन महीने तक BGMI के ऊपर पूरी कड़ी नजर रखी जाएगी। अब यहां पर आप ध्यान से देखना, तीन महीने तक किन किन चीजों पे ज्यादा ध्यान रखा जाएगा। सर्वर्स, लोकेशन, सिक्योरिटी पर तो ध्यान रखा ही जाएगा, उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, यूजर हार्म, एडिक्शन, ये वो मेन चीजें हैं जिनकी वजह से गेम बैन हुई थी। अब हमें इन सब चीजों को पढ़ने के बाद क्या ध्यान रखना है वो आपको मैं बताता हूं। अब यहां पर तीन महीने के लिए गेम आ रही है, गवर्नमेंट की तरफ से भी ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है, एंड तीन महीने के लिए गेम आ रही है। मैंने आपको पहले ही बता दिया था, आज से दो महीने पहले मैंने आपको बता दिया था, एक न्यूज मैंने अपलोड की थी एंड मैंने आपको बताया था नब्बे दिन के लिए गेम आएगी, एंड आज दो महीने बाद वही सच हुआ। अब हमें किन किन चीजों का ध्यान रखना है, सबसे पहले मैं उस पे आता हूं। एंड आज BGMI की तरफ से भी एक नोटिस आया था, जिस नोटिस को आप BGMI की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हो। एंड इस नोटिस के अंदर काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो हमारे काम की हैं, तो इस नोटिस को अगर आप फ्री होके पढ़ सकते हो तो जरूर पढ़ना। अब मैं आपको एक चीज और बता दूं, हमें किन किन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, जो सर ने ट्वीट किया था उस ट्वीट में ही सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। यूजर हार्म मतलब हमें किसी को हार्म नहीं करना है, ना ही किसी को गालियां देनी है, ना ही टॉक्सिसिटी को प्रमोट करना है, आपको गेम खेलनी है तो एंजॉयमेंट के लिए गेम खेलो, किसी को गाली गलोच मत करो एंड गेम को एक लिमिट तक खेलो, एडिक्शन मत लगाओ उसका, जो कि मैं हमेशा से आपको बोलता हूं। गेम किस लिए बनती है आपको समझना पड़ेगा। गेम एंजॉयमेंट के लिए बनती है, फ्री टाइम में प्ले करने के लिए बनती है, ना कि उसकी आदत लगानी चाहिए। अभी सही बताऊं तो मैं खुद दो से तीन घंटे ही खेला करूंगा गेम को, इससे ज्यादा मैं गेम नहीं खेला करूंगा। अगर आप एक लिमिट सेट करके रखोगे और गेम को अच्छे तरीके से खेलोगे, उसकी आदत नहीं लगाओगे तो गेम कहीं नहीं जाने वाली। मैं आपको यही बोलूंगा, एक तो आपको एक लिमिट रखनी पड़ेगी एंड दूसरी बात आपको लिमिट में पैसे खर्च करने हैं। देखो मैंने शुरू से बोला है, जब भी गेम की मैं क्रेट ओपनिंग करता हूं या फिर मैं गेम में पैसे इन्वेस्ट करता हूं तो वो मेरी इन्वेस्टमेंट होती है। मैं पैसे लगा रहा हूं तो मैं उसी से कमा रहा हूं, मैंने हर बार बोला है। बट जो नॉर्मल बंदे होते हैं कभी-कभी अपने पेरेंट्स के कार्ड यूज करके या फिर किसी गलत तरीके से पैसे यूज करते हैं गेम के अंदर, जिसके बाद गेम को काफी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो मैं आप सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा, गेम के अंदर पैसे लगाना बंद कर दो। जो बड़े यूट्यूबर हैं, जो यूट्यूब से पैसा कमा रहे हैं वीडियोस डाल के, उनका पैसा लगाना बनता भी है क्योंकि वो कमा भी रहे हैं। मैंने हर बार यही बोला है कि आप पैसे मत लगाया करो क्योंकि आप इससे कमा नहीं रहे हो। अगर आपको पैसे लगाने हैं, दो चार सौ रुपये पाँच सौ रुपये लगा सकते हो रॉयल पास में, वो एक बार की इन्वेस्टमेंट होती है। जो आपने पैसे लगाए वो पैसे आपको वापस भी मिल जाते हैं हर महीने एंड उसको आप बार बार यूज कर सकते हो। तो एक बार की इन्वेस्टमेंट ठीक रहती है, बार बार पैसे लगाना बहुत गलत बात है। ये एक गेम है तो इसको गेम के तरीके से ही लो। कोई स्किन खरीदने से आप प्रो प्लेयर नहीं बन जाओगे या फिर किसी को दिखाने के लिए कोई चीज मत करो। तो इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है ना, आपको ज्यादा पैसे गेम के अंदर लगाने हैं, ना आपको अपनी फैमिली को परेशान करना है। अगर घर वाले बोलते हैं गेम मत खेलो तो आपको गेम नहीं खेलनी है, ठीक है। आप एक लिमिट रखो, पढ़ाई भी करो, इंजॉयमेंट के लिए, माइंड फ्रेश के लिए गेम भी खेलो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। सारे बच्चे गेम खेलते हैं आज के टाइम में, बट उसकी एक लिमिट होनी चाहिए। और आपको कभी भी बैड लैंग्वेज का यूज नहीं करना है गेम के अंदर। अब तीन महीने के अंदर इन सभी चीजों पे अच्छे तरीके से ध्यान रखा जाएगा। आपको लगता है कि आप कुछ भी गलत करोगे तो गवर्नमेंट को पता नहीं चलेगा, गवर्नमेंट को सब कुछ पता चलता है। जो भी ये डाटा है वो सर्वर्स पे सेव होता है, गवर्नमेंट को एक एक चीज का पता रहता है। तो इस वजह से इन सब चीजों का अगर आप ध्यान रखोगे तो गेम कभी भी बैन दोबारा नहीं होगी। तो इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एंड काफी सारे बंदों का ये क्वेश्चन था कि गेम कब वापस आएगी, तो उसके ऊपर भी मैं आपको बता देता हूं। अब जैसा कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था, अब जैसा कि आप सभी ने इस वीडियो में देखा, मैंने इन रूल्स के बारे में पहले ही बता दिया था। अब जो तीन नए रूल निकल के आए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, इस रूल को ध्यान से देखो। सबसे पहला रूल है कि बैटिंग इन्वॉल्व नहीं होनी चाहिए गेम के अंदर। अब बैटिंग किसे बोलते हैं आपको समझना पड़ेगा। सबसे पहली बात, बैटिंग उस चीज को बोला जाता है जैसे आपने दस रुपए लगाए तो उसके बदले आपको सौ रुपए या डेढ़ सौ रुपए, दो सौ रुपए, एक करोड़ रुपए, दस लाख रुपए मिल जाएंगे, उसे बोलते हैं बैटिंग। उसमें क्या होता है, जैसे आईपीएल वगैरह में आपने देखा होगा काफी सारी एड्स आती हैं कि आप मैच का प्रेडिक्शन कर सकते हो, अगली बॉल में छक्का लगेगा या चौका लगेगा, या फिर आप ये गैस कर सकते हो कि कौन सी टीम जीतेगी, तो उसको बोलते हैं बैटिंग। तो इंडिया की गवर्नमेंट नहीं चाहती है कि इस टाइप की ऐप्स इंडिया के अंदर प्रमोट हो, ठीक है, इस वजह से उस टाइप की गेम्स को बैन किया जाएगा, वो भी गेमिंग कैटेगरी के अंदर आती है। तो पहले वाले रूल से तो कोसों कोसों दूर है BGMI, क्योंकि BGMI के अंदर आपको पैसे लगा के पैसे मिलते नहीं है, उसके अंदर आप सामान परचेज कर सकते हो, जैसे आउटफिट वगैरह परचेज कर ली तो वो बैटिंग के अंदर नहीं आती है, उसके अंदर आपने इन्वेस्टमेंट कर दी, पैसे लगा दिए तो वो गए, ठीक है। तो ऐसा कुछ लालच नहीं है BGMI के अंदर कि अगर आप दस रुपए लगाओगे तो सौ रुपए मिलेगा, तो पहले वाले कैटेगरी से तो बाहर है BGMI, तो पहले वाले पॉइंट पे BGMI सेव होती है। अब दूसरी चीज, उस टाइप की गेम्स को बैन किया जाएगा जो कि यूजर को हार्म करती है। तो इस चीज के ऊपर भी मैंने एक महीने पहले ही बोल दिया था कि जब भी आप गेम खेलते हो तो किसी के साथ फालतू की बातें मत करो, अपना एंजॉयमेंट के लिए खेलो। अभी भी मैं गेम खेलता हूं ना जब, तो मैं ओल पे देखता हूं कुछ ना कुछ बंदे ऐसे होते हैं, जैसे अब 100 में से 90% बंदे तो ठीक होते हैं, बट 10% बंदे ऐसे होते हैं जो गाली गलौज करते हैं, तो वो चीज़ ठीक नहीं है। अब आप गेम खेल रहे हो तो गेम को एंजॉयमेंट के लिए खेलो, है ना। अब एक चीज़ आपको मैं बता देता हूं, जैसे आप आपस में एक दूसरे के साथ गाली गलौज में बात करते हो तो वो चीज़ अलग होती है, बट आप किसी एक बंदे को बार बार गाली दे रहे हो या फिर किसी बंदे को हार्म कर रहे हो, जैसे आप तीन बंदे खेल रहे हो, एक बंदा रैंडम आ गया तो उसे नेड मार रहे हो, उसको बुली कर रहे हो गेम के अंदर, उसको फालतू फालतू बोल रहे हो, तो उस चीज़ को हार्म करना ही बोलते हैं। तो आप किसी को हार्म नहीं करोगे तो ऐसी कैटेगरी में BGMI नहीं आएगी। तो आपके ऊपर है, आप BGMI को हार्मफुल बनाना चाहते हो या फिर उसको एंटरटेनमेंट के लिए खेलना चाहते हो, ये सब आपके ऊपर है। ये BGMI वाले खुद कुछ नहीं कर सकते, है ना। अब ये जो सेकंड पॉइंट है इसके अंदर BGMI शायद आ सकती है, क्योंकि कुछ बंदे हैं, गिने चुने बंदे हैं जो ऐसी हरकतें गेम के अंदर करते हैं, बट अगर उनको बैन दिया जाए, क्योंकि जो न्यू रूल्स आए हैं, मैंने रूल्स के ऊपर भी वीडियो बनाई थी, सख्त सख्त शब्दों में बोल दिया है कि अगर कोई किसी को हार्म करता है, जैसे आप अब किसी को नेड भी करते हो ना तो आपको 10 मिनट का बैन लग जाता है। तो BGMI वाले तो अपनी तरफ से सारे ऐसे रूल्स लेके आ चुकी है, जिसकी वजह से BGMI तो बैन नहीं होगी। BGMI ने अपनी तरफ से सारा कुछ सिस्टम कर रखा है। अब मैंने थोड़े दिन पहले ही रूल्स के ऊपर भी वीडियो बनाई थी, आपको मैं दिखा देता हूं अगर आपको याद ना हो तो। यहां पर मैंने वीडियो डाली थी, यहां पर देखो, यहाँ पर BGMI अकाउंट बैन स्टार्ट, तो इसके अंदर मैंने सारे रूल्स बताए थे। अगर आप किसी को फालतू बोलते हो गेम के अंदर तो आपकी आईडी बैन हो सकती है। अगर आप किसी को नेड करते हो, बुली करते हो एंड वो रिपोर्ट कर देता है तो आपकी आईडी इंस्टेंटली बैन हो जाएगी 10 मिनट के लिए। पहले 10 मिनट के लिए बैन होगी, फिर 20 मिनट के लिए बैन होगी, फिर 30 मिनट के लिए बैन होगी। बट 3-4 बार अगर आप नहीं सुधरे तो आपकी आईडी 6 महीने के लिए या फिर 3 महीने के लिए बैन होगी। तो सेकंड नंबर पे भी BGMI अपने आप को सेफ रख रहा है, बट अगर आप हरकतें करोगे तो BGMI तो बैन नहीं होगी, बट अगर आप किसी को हार्म करोगे तो आपकी आईडी जरूर बैन होगी। तो सेकंड नंबर पे BGMI 99% सेफ है सेकंड वाले पॉइंट पे।
एक परसेंट अगर किसी चीज में आ गया BGMI तो उसका मैं कुछ कह नहीं सकता, बट पहला और जो सेकंड पॉइंट है BGMI इसमें नहीं आती है, अभी अभी के टाइम पे नहीं आती है। अब जो थर्ड पॉइंट है इसको ध्यान से देखना, एडिक्शन। जिस गेम में यूजर को एडिक्शन हो जाए, जैसे उसकी लत लग जाए, तो उस गेम को भी इंडिया में बैन किया जाएगा। अब सही बताऊं तो एडिक्शन के लिए भी BGMI ने काम कर रखा है। आपको पता होगा छह घंटे की लिमिट है, हर दो घंटे में आपको नोटिस आता है कि आपने दो घंटे गेम खेल लिया, अब गेम को बंद कर दो, रेस्ट कर लो। तो ये BGMI ने इसी वजह से किया है। तो BGMI तीनों पॉइंट में सेफ है मेरे हिसाब से, और ये जो तीन नए रूल आए हैं इन रूल्स से BGMI शायद बैन नहीं होगी मेरे हिसाब से, जो मुझे लगता है। बाकी अगर BGMI वाले कोई गलती करेंगे, इन तीन रूल को फॉलो नहीं करेंगे, तो BGMI बैन भी हो सकती है। इसी वजह से उसे नब्बे दिन मिले हैं BGMI को। अब BGMI बैन होती है या नहीं होती ये आने वाले टाइम में पता चलेगा, क्योंकि BGMI वाले इन तीनों रूल को फॉलो कर रहे हैं अभी के टाइम पे। तो अब अगर BGMI वाले इन तीनों रूल को अच्छे से फॉलो करेंगे तो मेरे हिसाब से BGMI सेफ रहेगी। और अभी तक जो मैंने देखा है BGMI वाले जितने भी रूल्स आ रहे हैं सबको फॉलो कर रही है, और काफी अच्छे अच्छे रूल्स भी गेम के अंदर आए हैं। जैसे छह घंटे वाला रूल आया जिसकी वजह से एडिक्शन नहीं लगेगी। उसके बाद नेड वाला, अगर आप किसी को नेड करते हो, किसी को मारने की कोशिश करते हो जबरदस्ती, तो आपकी आईडी बैन हो जाती है। तो वो रूल मेरे को काफी अच्छा लगा। एंड हैकर्स जो आ रहे थे मैच के अंदर उनके ऊपर भी काफी सारे रूल्स आए हैं। बहुत जल्दी जल्दी हैकर्स बैन हो रहे हैं, बट हैकर नई नई आईडी बना के आ रहे हैं, उसका BGMI वाले भी कुछ नहीं कर सकते। एंड उसी के अलावा जो बंदे गेम के अंदर एक दूसरे को बुली करते हैं, फालतू बोलते हैं, गालियां देते हैं, उसके ऊपर भी BGMI वाले रूल लेके आए हैं। अगर कोई भी बंदा रिपोर्ट करता है कि ये बंदा मुझे बुली कर रहा है, फालतू बोल रहा है, अगर BGMI वाले डाटा चेक करते हैं, अगर वो सच होता है तो उस बंदे की आईडी भी कुछ दिनों के लिए या फिर कुछ हफ्तों के लिए बैन की जाएगी ताकि उसे सबक मिले। मेरे हिसाब से BGMI वाले सब कुछ फॉलो कर रहे हैं। बाकी सही बताऊं तो गवर्नमेंट के ऊपर है, गवर्नमेंट चेक करेगी, वेरीफाई करेगी कि BGMI वाले किस तरीके से रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, अच्छे तरीके से कर रहे हैं या नहीं कर रहे, वो लापरवाही तो नहीं कर रहे। ये सारा डिसीजन गवर्नमेंट का होगा। गेम दोबारा से बैन होगी या फिर नहीं होगी, ये सब कुछ गवर्नमेंट के ऊपर है। अगर BGMI वाले कोई गलती नहीं करेंगे तो गेम कहीं नहीं जाएगी, गेम यहीं रहेगी। तीन महीने के बाद भी गेम बैन नहीं होगी। बाकी जब छह घंटे वाला रूल आया था तो काफी सारे बंदे नाराज हुए थे, तो आप खुद देख लो ये रूल क्यों आया था। BGMI को पता था कि उनकी गेम कहां पर मार खा रही है, तो वो इसीलिए रूल्स को लेके आए थे। तो BGMI वाले जो भी कर रहे हैं वो सब अच्छा कर रहे हैं। जो रूल्स बन रहे हैं वो हम सबके फायदे के लिए ही बन रहे हैं, और जो इंडिया की गवर्नमेंट कर रही है वो भी हमारे फायदे के लिए ही कर रही है। अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूं तो मुझे इंडिया की गवर्नमेंट जितने भी रूल्स लेके आई है सारे के सारे रूल्स फायदेमंद लगे और मुझे लगा कि हाँ ये हमारे लिए सोच के ही कर रहे हैं, तो इंडिया की गवर्नमेंट को सलूट है। एंड उसी के अलावा जो क्राफ्टन वाले रूल्स लेके आए हैं वो सारे रूल्स भी मुझे बहुत अच्छे लगे। ये रूल्स आने चाहिए थे, इनकी बहुत ज़रूरत थी। हालांकि BGMI वाले रूल्स अपनी मर्जी से लेके नहीं आए, इंडिया की गवर्नमेंट की वजह से ही आया, तो हमें गवर्नमेंट को thank you बोलना चाहिए। बाकी अगर आप पूरा इंटरव्यू देखना चाहते हो तो पूरा इंटरव्यू देख सकते हो। यहाँ पर मैं आपको इंटरव्यू का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड में मैं आपको इंटरव्यू थोड़ा सा सुना भी देता हूँ।
गंभीर है ये
नहीं, देखिए, हमने ऑनलाइन गेमिंग के बारे में पहली बार एक फ्रेमवर्क कंसल्टेशन के बाद हमने नोटिफाई किया है। उसमें तीन टाइप ऑफ तीन टाइप ऑफ गेम्स हम नहीं अलाउ करेंगे देश में। एक जिसमें बेटिंग हो, दूसरे में अगर यूज़र हार्म हो, यूज़र यानी कि यूज़र को हार्म पहुंचाने वाला कोई गेम हो, और तीसरा क्राइटेरिया है एडिक्टिव। ऐसे कोई भी एक फैक्टर में कोई गेम अगर वायलेट करता है उस गेम को देश में बैन किया जाएगा। इसमें दो राय नहीं है, हम इस इशू को देख रहे हैं आज।
तो जैसा कि आपने देखा कि जो तीन रूल आए हैं, सर ने खुद बोला कि इसे टॉलरेट नहीं किया जाएगा। अगर गेमिंग कंपनी इन तीनों रूल्स को फॉलो नहीं करती है तो उस गेम को इंडिया के अंदर बैन किया जाएगा। बाकी मेरे हिसाब से तो ये रूल्स काफी अच्छे हैं। आपको रूल्स कैसे लगे मेरे को कमेंट करके बताना। आज की वीडियो को इतना ही रखते हैं। एक न्यूज आई थी तो मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर करूं। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.